तो आज है फूल डालने का आखरी दिन और पपाजी यहां पर प्रेस कर रहे हैं और यह देखिए यह हमारे घर का चोटा चोटा फुलारी और इसको खील देते हैं पुलारी और पैल ने आज सुभए-षुर डाल दिया थे, उस टाइम तक हम उठे भी नहीं थे, क्योंकि अवर एल की श्कूल है, बाई-बाई भुलारियो ! सबसे पहले, आप सभी को मेरा प्यार भेल नमस्कार, मिरी नाम है आलो करना, और स्वागत आप सभी का देव भूमी उत्राखन के इन खुबसुरत पहाड़ों से अभी सुबह के करी साड़े आट हो रहे हैं और हमारी तैयारी हो चुकी है आज के काम पर जाने की तो आज छोटे मोटे काम निप्टाने बाकी हैं साथी साथ आज फुलारियों का आकरी दि प्लंबर भया भी आने माले हैं थोड़ी देर में तो आज कीचन में जो भी पानी का काम हम कर रहे हैं वो निप्टा देंगे अभी नीचे गाव में ढोल दमाव बज रहे हैं और बच्चों का जो भूल देगा त्योहार है उसमें आल लास्ट के दिन घोगा देपता भी नि साथ गर्मियों की सेल भी चल ली हैं मतलब की सौपिंग करने का सबसे बेश टाइम है अभी अजियो से लेके मिंटरा पर जबर्दस सेल चल ली हैं विद अप टू 90% आफ बट मेरे पास एक स्मार्ट एप है जो कि मुझे सौपिंग करने के फ्री पैसे देता है अब Amazon अजि टेंस्टिंग डिस्काउंट के ऊपर अप्टू 30% एक्स्ट्रा कैस्वेक अलग से कैस्वेक माने की हर सौपिंग पर फ्री पैसे यहां कैस्वेक कैस्वेक डिलिवरी और ओनलाइन पैमेंट दोनों पर मिलेगा टेंसन की कोई बात नी है क्योंकि यह एप मिश्टर रतन टा से डाउनलोड करने पर मेरा कोड़ पहाड़ी 25 यूज कीजिए तो भी आपको मिलेगा 25 रुपय का इंस्टेंट बोनस एप को उपन करने के बाद होम पेज पर कोई बी मन पसंद की वेबसाइट जैसे एमेजन या मिंट्रा सर्च कीजिए और उसके बाद औरेंड कलर के पलंबर वया भी आगे हैं अब सारा काम निक्टा देते हैं पानी का जितना भी है तो फाइनली कीचन में जो पानी का काम था वो कंप्लीट हो चुका है हमने पहले कीचन में गीजर का कनेक्शन नहीं चुड़वाय था नहीं उस पे सिंक मिक्शर का कोई प्रोविजन दिया था अब बाद में जरुत पड़ी इस सार्दिया इतनी भेंकर हुई कि मुझे लगा कि यहां पानी तो बहुत टंडा आ रहा है जो कीचन में काम करेगा उसके लिए दिक्कत होने वाली थी तो मैंने सोचा जुगार करते हैं और कीचन में सिंक मिक्सर लगवाते हैं और एक इंस्टेंट वाला गीजर जो की हमने वी उपर इंस्टॉल कर दिया है और वहीं से पाइप बाहर गया बाहर दिवाल पर फिर कटिंग करी और फिर यहां अंदर ले आए और यहां पर यह कुछ ऐसे हमने सिंक मिक्सर लगा दिया है अब इस पर अच्छे से पानी आ रहा है यह तो हमारा डारेक्ट वाला पानी है इसको हम पीज सकते हैं और यह वाला है तो यह आएगा गीजर वाला हलका सा बनून आया है क्योंकि हमने गरम कर दिया था एक बारी तो ऐसा कुछीन है अब इस पर जो में लाइन का कनेक्शन है करन्ट कैसे जाएगा गीजर पर उसके लिए पहले यहां पर छोड़ा हुआ था लेकिन गलत जबा पर छोड़ा हुआ है अब कुछ दिनों में इन ही को बुलाना पड़ेगा क्योंकि यही पानी की फिटिंग करते हैं और यही लाइट वाले हैं तो इनको दुबारा आना पड़ेगा और उपर ही एक कनेक्शन देना पड़ेगा और परस्वा में उक्यावंड मार्केट से जो यह कनेक्शन यह किसी काम ने आया इससे लीकेज हो रहा था जोड़वाग इतनी ज़्यादा होगी है कि पिछले दिन की वीडियो अब जाके रेंडर कर रहा हूं और इसके बाद अफ्लोट पर लगानी है तो वीडियो इसलिए लेट हो जाती है कभी-कभी काम ज़्यादा हो जाता है और सुबह के टाइम का काम भी निप्टा दिया है और प्रीत ही हमारा वेट कर रही है क्योंकि आज हम घर से बाहर बनाएंगे खाना और यहां मंसुना मार्केट में आज आई हुई है सेवा अरुग्यम की बस जो कि सेवा इंटरनिस्टल के द्वारा चलाए जाती है उसे मेडि पर हमको उस खेट पर ले जाएगा जहां पर आउट्वर कुखिंग होगी आज अरे वाँ यहां देखें यहां पर लगे हैं आउट्वर कुकिंग वाले लग एक खाना बनाने हमको लगा की बन गया हो यहां फूनकर लोगों के यहां सिर्फ काजल आई है हमारे साथ यहां पर आउट्डूर कुकिंग के लिए और यहां पर क्या बंदा इसमें आज दाल धात और यह क्या बंदाई सब्सक्राइब पर ऐसे बाहर ना खाना बनाने में एक ही दिक्कात है कि हवा चलेगी तो आच इदर दर जाएगी आगी तो खाना बनेगा अज बनाएंगे हम शपन परकार के भूँशाइब आग जलेगी तो और खाना बन के तयार हो गया है कादल के आइस पर दाल है जहां पर हमने खाना बनाया वहां पर नहीं खाएंगे खाएंगे हम यहां पर और खाना थोड़ा थोड़ा बाहर रख दिया है अब यहां पर जो है न ऐसी थोड़ा धलान पर है तो थाली आट गाने में जो रदिक्कत होगी, पचला थाली लुड़क गई जैसे खाना बाटे थे एक सीन होगे आमारे साथ, हमारे जो कर्ची है वो टूट गई वल बहुत पुरानी कर्ची थी, कब गी थी? साधी की कर्ची है वल कि वह कर्ची है? से कुझा हैं कि आप की रहे हो इसको तो अब टूट गई है? कोई बात ही यहां इनसाने नही रहे हैं वो अब डेली यूज होने वाली थी तो अभी का सीन कुछ ऐसा है की हमने खाना भी खालिया है और हम्से कोई मिलने के तो हमसे मिलने के लिए हैं दिल्ली से एक फैमिली जो कि तीन मेने पहले भी हमारे नए वाले घर पे आए थे तो चाह लोग आये हैं अंकल जी हैं उनके बच्चे हैं तो अंकल जी कैसा रहा आपका सफर बहुत अच्छा लगा यादगा रहा इसलिए दुबारा फिर आये अलो महां का कैसा रहा है और आपका कैसा रहा है बड़ी अलगा तो अपने डेली ग्यूर हैं तो थैंक यू समच आपके प्यार और सपोर्ट के लिए और आते रही हमारे उत्राखंड में तो चले जी धेट सारी बातें हुई अब जो फैमिली हम से मिलने के लिए हैं वो मन्सुना जाएंगे बुरांस का जूस लेने के लिए हमारे लिए चड़ाई का यह रास्ता नॉर्मल है लेकिन जो सहर वाले हैं उनको जरब मुश्किल सी होती है ऐसे रास्ते पे चलने में तो मन्सुना में इस तुकान भी मिलता है बुरांस का माल्टे का जूस और साथ- अचार भी मिलता है अब हमारे साथ जो लोग आये हैं इनको यहां से थोड़ा सा टेस्ट करवा देते हैं बुरांस का जूस कि कैसा हो रहा है फिर उस साबसे यहां से ले जाएंगे आगर यहां पर मेरकर भी दे रहा है जूस चलो जी यहां से रखे हैं दो बोटल पांच- सपाई रहेगी है अंदर अलमारियों की जिसपे मैं सुबह लगा हुआ था वाकि आप सामने की पहाडों का टाइम लेप्स एंजोई कीजिए तब तक तो यहां पर सपाई करते करते अंदेरा हो गया है बाहर और अभी-अभी मुझे लोयल लेकर से पहुन आया कि आपका एक केक है मुझे लगा कई गलती से पहुन तो नहीं कर दिया उन्होंने फिर पूचा वोले कि आपके सब्सक्राइबर्स ने वेजा है तो मैंने पूचा वही दिल्ली वाले तो जी हां मुझे एक केक वीजा है इसकी वैसे क्या जब्रात थी लेकिन आपने भेजी दिया तो आपको बहुत बहुत अन्यमाद बस आप घर चलते हैं जल्दी से तो थेंक्यू समझ आपके इतने प्यार सपोर्ट के लिए तो दोस्तों पांच सो रुपया के पांच एमेजान वावचर जीतने के लिए बस सिंपल से दो स्टेप्स हैं पहला यह है कि डिस्किप्शन में दिएगे लिंक से कैस्पर आपको डाउनलोड कीजिए या फिर प् अगली नई वीडियो में तब तके लिए जय हिंद जय भारत जय देव उमित्राखन